वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि भविष्य में आधार कार्ड दूसरी पहचान पत्र की जगह ले सकता है। Lok Sabha में चर्चा के दौरान वित्त मंत्री ने कहा कि कई देशों में ऐसा है और यहाँ भी ऐसा हो सकता है। विपक्ष की ओर से कई सारे पहचान पत्र को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में जेटली ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि इनकम टैक्स रिटर्न भरने के लिए आधार कार्ड जरूरी कर दिया गया है। साथ ही जेटली ने कहा कि इससे टैक्स चोरी रोकने में मदद मिलेगी। उन्होंने ये भी कहा कि सरकार संसद में चार जीएसटी बिल के साथ एक्साइज और कस्टम एक्ट में संशोधन बिल भी पेश करेगी। साथ ही नोटबंदी के दौरान बैंकों में पाँच लाख रुपए से ज्यादा कैश डिपॉजिट करने वालों को वित्त मंत्री ने चेतावनी देते हुए कहा कि जिन्होंने आईटी विभाग को जवाब नहीं दिया है उनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई होगी।
पाँच कानून काउंसिल को बनाने हैं और संविधान के संशोधन के तहत उनमें से चार ऐसे होंगे जो केंद्रीय संसद को पारित करने हैं और एक ऐसा होगा जो सभी विधानसभाओं को पारित करना पड़ेगा। वो पाँचों के पाँचों कानून जीएसटी काउंसिल ने सर्वसम्मति से पारित कर दिए हैं और कुछ ही दिनों में संसद के समक्ष वो चारों कानून हम लोग लाने वाले हैं। एक पांचवा कानून होगा जिसमें एक्साइज और कस्टम्स एक्ट्स में भी संशोधन की आवश्यकता पड़ेगी, जो उसी के साथ हम लोग संसद में लाएँगे। और जो अंतिम डेट है जीएसटी इंप्लीमेंटेशन की संविधान संशोधन के तहत, वो 15 सितंबर है, लेकिन काउंसिल का निर्णय ये है कि हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं कि पहली जुलाई से इसको लागू करने का हम लोग प्रयास। इस देश में 98 परसेंट एडल्ट्स के पास आधार है। आज 108 करोड़ से ज्यादा आधार इशू हो चुके हैं और जिस व्यक्ति के पास आधार नहीं है वो बेकार नहीं होगा। इसी में प्रावधान किया है कि या आधार नंबर दे दे या ये दे दे कि मैंने उसके लिए अप्लाई किया है। और कोई जिद ठान ले कि मैं आधार तो लूँगा नहीं और पांच पांच कैन पैन कार्ड बनाऊँगा और फिर टैक्स की चोरी करूँगा, उस रास्ते की अनुमति हम नहीं देने वाले हैं।